जैसा कि आप जानते हैं कि अगर भगवान है तो शैतान भी है. अगर आप भगवान को मानते हैं, तो जाहिर है कि आप शैतान की अस्तित्व को भी मानते हैं. शैतान, इबलीस, दानाव और लूसिफेर की सभी नाम इंसानियत के सबसे बड़े दुश्मन डेविल यानि शैतान के ही है दुनिया भर के सभी धर्मों में हमें शैतान से दूर रहने का आदेश दिया जाता है इतिहास के पन्नों को पलेट कर देखा जाए तो हमें दुनिया भर में शैतान के खौफ नाग किससे देखने को मिलते हैं कुछ लोग शैतान से नफरत करते हैं तो वहीं कुछ लोग इसकी इबादत भी करते हैं और उसे खुश करते हैं जैसे कि दुनिया के सबसे बड़ी खूफिया संस्था इल्युमेनेटी और उसका मानना है कि ऐसे करने से उन्हें कुछ आसाधारन शक्तियां प्राप्त होती हैं। दोस्तों आज की इस आधोनिक युग में भले ही आप इन सभी चीजों को काल्पनिक समझें। लेकिन ये बिल्कुल सच है कि समय समय पर कुछ लोगों का सामना शैतान से बकाइदा होता आया है। और मिस्टीरियस नाइट्स इंडिया के इस एपिसोड में हम आपको इतिहास के पन्डों में शैतान से होने वाले इनकाउंटर्स की कुछ सच्ची घटनाएं पताने वाले हैं। जो आपके होश उड़ाने के लिए काफी हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। लिलियास एड़ी तरो मैंस विद द डिविल मध्यकालीन युग में यूरोप में ऐसी मानेता थी कि विचेज यानी डाइने हमेशा शैतान से संपर्क में रहती हैं। और उसे खुश करने के लिए वे उसकी पूजा भी करती हैं। यहां तक कि कुछ विचेज शैतान के साथ शारेरिक संबंध भी बनाया करती थी। और बदले में शैतान उन्हें सुपर नैचरल पावर्स और हर वो लक्जीरियस चीजें ला कर देता जिनकी वो खुआश करती थी। और उसके साथ एक सौधा कर लिया। जाता है कि शैतान रात के समय इंसान के रूप में तो कभी एक बीस्ट के रूप में लिल्यास से मिलने आता और उसके साथ शारेरिक संबंध बनाता। समय के साथ साथ लिलियास की खुबसूरती निखरने लगी और उसके पास कुछ सुपरनैचरल पावर्स भी आ चुकी थी लेकिन बहुत जल्द ही लोगों को लिलियास पर शक होने लगा। उस जमाने में विच्च क्राफ्ट प्रैक्टिस करना गैर कानूनी था और विचेस को बिलकुल बरताश्त नहीं किया जाता था। जल्द ही लिलियास को गिरफतार करके जेल में डाल दिया गया। कहा जाता है कि लिलियास के बारे में बिना किसी जाच परताल के ही उसकी जेल में बेरहमी से हत्या कर दी गई। बाद में उसके मृत्त शरीर को साल 1704 में स्कॉट और उसके स्कल को एक्जैमन करनी के लिए सेंट एंटियूस यूनिवर्सिटी म्यूजियम ले जाया गया जहां से वे रहसमई रूप से गायब हो गया। बाद में साल 2017 में यूनिवर्सिटी ओफ डंडी के शोधकरताओं ने लेलियास एडी के स्कल की तस्वीरों के अधाद पर उसका चेहरा तयार किया जिससे के हमें अंताजा होता है कि वो कैसी दिखती थी। सिंट डूंस्टेंस इंकाउंटर विद दे डिविल दोस्तों एक संत का शैतान से सामना होना तो जाहिर से बात है वो ऐसी शक्तियों को बड़ ही आराम से पहचान सकते हैं ये बात है दस्वी सदी की उन दिनों इंगलेंड में डूंस्टें नायम के एक जानमाने प्रीस्ट रहते थे जिन्होंने लोगों को दिव्य ग्यान द एक मेटल स्मित और बहुत अच्छे से हार्प इंस्ट्रुमेंट बजा सकते थे कहा जाता है कि साल 988 इसवी में अपनी मौत से पहले डूस्टन ग्लेस्टन बरी में एक पादरी रह चुके थे वैसे तो उनका सामना शैतान से बहुत दफा हो चुका था लेकिन ग्लेस्टन जो कि डूस्टन से अपने लिए एक खुबसूरत प्याला बनवाना चाहता था काम शुरू करने के बाद जब डूस्टन की नजर उस बुजर्ग व्यक्ति पर पड़ी तो वो एक जवान लड़के में बदल चुका था डूस्टन ने एक बार फिर से उसकी तरफ देखा तो वो बुजर्ग एक नौचवान लड़के से एक खुबसूरत लड़की में बदल गया ये देखकर डूस्टन तुरंत समझ गए कि ये दरासल शैतान है लेकिन वो चुप चाप अपना काम करते रहे उन्होंने टॉंक्स उठा कर जलते हुए कोईले पे रख दिये और उनके लाल होने पर डूस्टन तुरंत खड़े हुए और टॉंक्स के जरिये उन्होंने शैतान को उसकी नाक से पकड़ लिया वो चीखने चिलाने लगा और डूस्टन ने उसे अपने सिल से बाहर फेक दिया इसी तरह एक दिन डूस्टन जब अपने सिल में बैठ कर हार्प बज पाने आया था इसे लिए उन्होंने उसको हूफ से पकड़ लिया और उसमें एक हॉर्स शू लगाना शुरू कर दिया डेवल चीखता रहा लेकिन डूस्टन रुके नहीं बलकि एक के बाद एक उसकी हूफ में कील्ट होकते रहे आखिरकार डेवल सेंट डूस्टन से जान और गुड लग प्रदान करने वाला माना जाने लगा रॉबर्ट जॉनसन पैक्ट विद दे डेवल दोस्तों रॉबर्ट जॉनसन अमेरिकन ब्लूस के म्यूजिशियन, सिंगर और सॉंग राइटर थे जिन्हें आज भी उनके बहतरीन गिटार बजाने के टैलेंट के कि रॉबर्ट ये अंदर बच्पन में गिटार बजाने का कोई हुनर नहीं था, वो जब भी स्कूल में गिटार बजाने की कोशिश करते तो वो किसी को भी पसंद नहीं आता था, बलकि उनका मजाक उड़ाया जाता था, पर जब वो 18 वर्ष के हुए, तो ना जाने अचान ने उनका गिटार लेके उसे ट्यून किया और उन्हें वापस दे दिया, जिसके बाद रॉबर्ट गिटार बजाने में एक्सपर्ट हो गए, वो गिटार को ऐसा बजाते जैसे उन्होंने खुद ही गिटार बनाया हो, और सुनने वालों के मुताबिक उनसे बहतर गिटार तो कोई बजा ही नहीं सकता था अब वो जहां भी गिटार बजाते लोग खड़े होकर उन्हें शौक से सुनते और उन्हें पैसे देते बहुत जल्द वे काम्याबी की उचाईयों तक पहुच गए और फिर उन्होंने कुछ गाने भी रिकॉर्ड किये दूसरे शब्दों में ये रोबर्ट और शैतान के बीच एक सौधा था कुछ लोगों के मताबिक उनके शैतान के साथ हुए सौधे के हिंट्स उनके गानों में ही मिल जाते हैं जैसे कि क्रोस डॉट्स ग्लू और मी एंड़ डिविल दोस्तों शैतान के साथ हुए इस सौधे की कीमत रोबर्ट की आत्मा थी और जल्द ही शैतान ने अपना कॉंट्रैक्ट पूरा किया साल 1938 में जॉनसन की 27 साल की उम्र में रहस्त मई धंग से मौत हो गई कहा जाता है कि रोबर्ट का एक महिला के साथ अफेयर चल रहा था जिस से वो चोरी छुपे मिलते थे और बाद में उस महिला के पती ने उन्हें शराब में जहर देकर मार डाला था वहीं ऐसा भी माना जाता है कि रोबर्ट की मौत एक गंभीर बीमारी से हुई थी ऐसा भी हो सकता है कि उनकी मौत शैतान के साथ हुए सौदे के कारण हुई थी लेकिन दोस्तों सच्चाई क्या है ये आज तक एक रहसे है इतना ही नहीं उनकी कबर exactly कहां पर है इसकी भी कोई सटीक जानकारी नहीं मिल पाई है आपको बताते कि रॉबर्ट की कबर तीन अलग-अलग जगों पर मौजूद है उनका मानना है कि रॉबर्ट की मौत उनके डेविल के साथ किये सौदे की वज़ा से हुई थी और इस रेस में वो अकेले नहीं थे उनसे पहले भी 27 साल की उमर में मरने वाले जिमी हेंट्रिक्स, यूट कोविन और जिम मौरिसन ने भी डेविल से सौदा किया था तो दोस्तों इस सभी कहानियों से एक बात तो तैह है कि जिन लोगों ने शैतान से सौदा किया पदले में शैतान उनकी आत्मा को अपने कबजे में कर लेता था और फिर बाद में उन्हें अपना खुलाम बना लेता था उन लोगों को इस दुनिया में तो सब कुछ मिल जाता था लेकिन आखिर में उनका क्या अंजाम होता है ये तो आप समझ ही सकते हैं शैतान भले ही इस दुनिया में एक्जिक्स्ट करता हो लेकिन वो हमारा तब तक कुछ नहीं बिगाड सकता जब तक कि हम अपने अंदर की बुराई को अपने आप पर हावी नहोने दें और लगातार पूझा पाठ करते रहें तो आज के लिए इतना ही दोस्तों अगर आपके साथ भी डेविल इंकाउंटर से जोड़ी कोई स्टोरी है तो आप हमारे साथ कॉमेंट सेक्षन में या फिर इंस्टाग्राम पर शेयर कर सकते हैं हम मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में तब तक के लिए इजास्त दीजिए